Hello everyone, welcome to Shivis classes zone. और आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ Class 4 के बच्चों के लिए Maths sample paper. तो जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये पेपर सॉल्व किया हुआ है। तो हाफ सैम्पल पेपर मैं ऑलरेडी सॉल्व करके उस पर मैंने वीडियो बना दिया है। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो प्रीवियस वीडियो आप जाके चेक कर सकते हैं, उसमें आपको क्वेश्चन नंबर 2 मीन्स यहाँ तक के क्वेश्चंस का फुल सॉल्यूशन मिल जाएगा। अब हम आज स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 3 मीन्स एडिशन से। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 का ए नंबर है four upon five plus seven upon ten. तो Class 4 के बच्चों को इस टाइप के जो फ्रैक्शन वाले एडिशन होते हैं तो उसको आप इजी वे में इस तरह से समझा सकते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि डिनोमिनेटर नीचे के नंबर सेम नहीं हैं, इसलिए हम इसे डायरेक्ट प्लस नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हमें नीचे के नंबर यानी डिनोमिनेटर को सेम करना होता है। तो उसे सेम करने के लिए हम ये करते हैं कि जो फर्स्ट नंबर है उसे हम पहले लिखेंगे और ये फर्स्ट नंबर सेकेंड नंबर के डिनोमिनेटर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई होगा और ये सेकेंड नंबर फर्स्ट नंबर के डिनोमिनेटर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई होगा। लाइक हमने फर्स्ट नंबर यहाँ लिया है, यहाँ मल्टीप्लाई का साइन बनाएंगे और इधर के डिनोमिनेटर से ऊपर और नीचे में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो फोर टेन ज़ा फोर्टी एंड फाइव टेन ज़ा फिफ्टी। अब हम नेक्स्ट नंबर इधर वाला लेते हैं सेवन अपॉन टेन और इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट नंबर के डिनोमिनेटर मीन्स 5 से। तो ऊपर नीचे 5 से मल्टीप्लाई, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव एंड टेन फाइव ज़ा फिफ्टी। अब आप यहाँ देख रहे हैं कि दोनों ही नंबर में 50 50 यानी नीचे के नंबर सेम हो गए। अब जब नीचे के नंबर सेम हो जाते हैं तो हम सिंपली नंबर्स को प्लस कर सकते हैं। तो ये हो गया फर्स्ट वाला नंबर forty upon fifty plus thirty five upon fifty. तो अभी यहाँ पे एक चीज़ और बच्चों को क्लियर करनी है कि कभी भी डिनोमिनेटर्स ऐड नहीं होते हैं। डिनोमिनेटर एज इट इज़ हम 50 ही लिखते हैं और ऊपर का नंबर को हम प्लस कर देंगे। तो यहाँ पे 40 और 35 जब प्लस होगा तो 0 प्लस फाइव फाइव, फोर प्लस थ्री सेवन, तो आंसर आ जाएगा सेवेंटी फाइव अपॉन फिफ्टी। और ये आ गया आंसर। अब चाहें तो इसे हम सिंपलेस्ट फॉर्म में कर सकते हैं और या हम ऐसे भी छोड़ सकते हैं, तो ये भी हमारा आंसर राइट होगा। अगर इसे सिंपलेस्ट फॉर्म में करना है तो हमें डिवाइड करना होगा। तो सेवेंटी फाइव अपॉन फिफ्टी हम चेक करेंगे कि किसके टेबल से ये डिवाइड होगा। तो ऑब्वियस सी बात है लास्ट में 5 और 0 है, तो ये 5 के टेबल से हम डिवाइड कर सकते हैं। तो फाइव के टेबल से डिवाइड करेंगे तो फाइव वन जा फाइव, यहाँ बचा टू, टू और फाइव ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और यहाँ पे फाइव टेन ज़ा फिफ्टी। अगेन ये फाइव से डिवाइड हो जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव टू ज़ा टेन, तो आंसर आ जाएगा थ्री अपॉन टू। तो आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं या ये, ये भी आंसर हमारा राइट है, आप ऐसे भी लिख देंगे तो फुल मार्क्स मिल जाएंगे। Now see question number B. Measurement के क्वेश्चंस में यहाँ पे एडिशन करना है, राइट। यहाँ पे नाइन के जी, थर्टी सेवन के जी, ninety seven gram and eight seventy five gram. तो यहाँ हम पहले के जी और ग्राम का कॉलम बना लेंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान देना है कॉमास का, कि ये जो है ये सिंगल एक नंबर है, फिर यहाँ कॉमा लगा है तो ये सिंगल एक नंबर है, ये एक सिंगल नंबर है और एक सिंगल नंबर है, ये सभी सिंगल सिंगल है। तो यहाँ पे केजी की जगह पे हम लिखेंगे नाइन और क्योंकि इसके साथ ग्राम में कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे हम सिंपली ज़ीरो ज़ीरो कर देंगे। नेक्स्ट है थर्टी सेवन, थर्टी सेवन भी हम केजी की साइड लिखेंगे और ये हमेशा बच्चों को ध्यान दिलाएगा कि वंस के साइड से ही नंबर लिखें। जैसे ये वन डिजिट है तो थर्टी सेवन नाइन के नीचे सेवन लिखेंगे, ना कि थ्री यहाँ और सेवन यहाँ नहीं लिखेंगे। तो अब क्योंकि थर्टी सेवन भी ओनली केजी वाले ही नंबर्स हैं तो यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो कर देंगे। नेक्स्ट है नाइन्टी सेवन ग्राम, अब ये ग्राम के साइड लिखेंगे तो नाइन्टी सेवन ग्राम हो गया और इसके साथ केजी का कोई भी नंबर नहीं है तो यहाँ ज़ीरो ज़ीरो कर देंगे। और लास्ट है एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव ग्राम, तो इसे ग्राम के साइड लिखेंगे और वंस के साइड से हमेशा स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ आएगा फाइव, यहाँ आएगा सेवन और यहाँ आ जाएगा एट और इस साइड ज़ीरो ज़ीरो कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब सिंपली हमें प्लस कर देना है, seven plus five twelve, twelve का two carry one, nine plus one ten, ten plus seven seventeen, carry one, eight plus one nine, ये सेवन है, सॉरी सेवन एंड नाइन, तो नाइन और सेवन को जब प्लस करेंगे तो आएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन का सिक्स लिखेंगे carry one, three plus one four, तो आ जाएगा forty six K G nine hundred seventy two gram. This is our answer. Now next question, question number C, इसमें भी एडिशन करना है, ये टाइम से रिलेटेड क्वेश्चन है, टाइम चैप्टर का। तो एडिशन करना है तो सिंपली आवर और मिनट का कॉलम बना लेंगे, hour and minute, four hour fifteen minute, ten hour fifty minute, plus करेंगे five, five plus one six, four plus zero four और यहाँ वन, तो ये आ गया fourteen hour sixty five minute. लेकिन जब भी मिनट के साइड में जो नंबर आता है वो अगर अबव सिक्सटी आता है तो हम मिनट को आवर के साइड शिफ्ट कर देते हैं। वो ऐसे कि जैसे ही यहाँ पे सिक्सटी कंप्लीट होता है तो sixty minute equals to one hour होता है, तो हम इसमें से सिक्सटी माइनस करते हैं तो यहाँ पे बचेगा फाइव, और ये सिक्सटी जो हमने यहाँ से माइनस किया है वो आर के साइड प्लस वन हो जाता है क्योंकि ये मिनट इस साइड शिफ्ट हो गया, तो ये फोर्टीन आवर की जगह हो जाएगा fourteen plus one fifteen hour. तो आंसर आ गया हमारा fifteen hour and five minute. Now see the next question. Addition है और ये मनी चैप्टर से है, तो क्योंकि एडिशन है तो सिंपली हमें नंबर्स को उतार देना है, बस हमें पॉइंट का ध्यान देना है। जैसे फर्स्ट नंबर है two five eight two point three five. अब नेक्स्ट नंबर जब उतारेंगे तो पॉइंट के नीचे हमेशा पॉइंट आना चाहिए। पॉइंट के इस साइड है फाइव नाइन, तो यहाँ पे लिखेंगे फाइव नाइन, और पॉइंट के इस साइड है five one eight. Next number point के नीचे पॉइंट, पॉइंट के इस साइड है सेवन नाइन और पॉइंट के इस साइड है फोर एट एंड थ्री। अब सिंपली इस नंबर को ऐड कर देंगे, nine plus nine eighteen, eighteen plus five twenty three, तो ट्वेंटी थ्री का थ्री लिखेंगे, two carry, seven plus three ten, ten plus five fifteen, fifteen plus two seventeen का seven carry one, five plus four nine, one ten, eleven twelve, twelve का two carry one, eight eight sixteen, seventeen eighteen का eight carry one, eight three eleven, one twelve, twelve plus five seventeen का seven carry one, two plus one three, और पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा देंगे, तो answer is this. Now next question number four is subtract. अब यहाँ पे माइनस करना है, ये भी मेजरमेंट चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब लेकिन इस क्वेश्चन में एक चीज़ ये बच्चों को क्लियर करनी है कि सब्ट्रैक्ट है this from this, means from के बाद वाले नंबर को हम ऊपर लिखते हैं क्योंकि हमें इसको माइनस करना है इसमें से, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे बहुत ज़्यादा मिस्टेक करते हैं, तो इसका आपको ध्यान रखना है, इसको अच्छे से क्लियर करना है कि फ्रॉम के बाद वाले नंबर को हमेशा ऊपर लिखते हैं। और फिर भी अगर कन्फ्यूजन होती है तो यहाँ पे ये क्लियर करना है कि हमेशा बड़े नंबर में से छोटे नंबर को माइनस करते हैं। तो यहाँ पे अट्ठासी किलोमीटर और यहाँ एक सौ आठ किलोमीटर है, तो इन दोनों में एक सौ आठ किलोमीटर बड़ा है, it means ये वाला नंबर इससे बड़ा है, तो हमेशा बड़े में से ही छोटा माइनस होता है। तो यहाँ पे किलोमीटर और मीटर का कॉलम बनाएंगे, एक साइड लिखेंगे 108, एक साइड 120, then here 88 और इधर 47। माइनस करेंगे, ज़ीरो में से सेवन माइनस होगा नहीं, वन बोरो देगा टेन और यहाँ बचा one, ten minus seven थ्री, वन में से फोर माइनस होगा नहीं तो ये वन और वन हो गया इलेवन, इलेवन में से फोर माइनस करेंगे तो, तो बचेगा यहाँ पे seven, eight minus eight zero, zero में से एट माइनस होगा नहीं तो पूरा दोनों नंबर ले लेंगे तो टेन में से एट माइनस होगा तो आएगा two, means twenty kilometre and seventy three metre is answer. Next question number B time से रिलेटेड है और यहाँ भी फ्रॉम के बाद वाले नंबर को हम ऊपर लिखेंगे आर और मिनट का पहले कॉलम बना लेंगे। यहाँ पे आ जाएगा ten hour forty five minute और यहाँ आ जाएगा three hour twenty minute. Minus करेंगे five minus zero five, four minus two two और टेन में से थ्री माइनस होगा तो सेवन, तो seven hour twenty five minute is answer. Now next question number C, अब ये मनी चैप्टर से रिलेटेड माइनस है। अब यहाँ पे ध्यान देना है, यहाँ पे फ्रॉम कहीं नहीं लिखा, यहाँ डायरेक्टली लिखा है दिस माइनस दिस, तो यहाँ पे इधर वाला ही नंबर ऊपर लिखेंगे nine zero five point two five, point के नीचे पॉइंट, पॉइंट के इस साइड वाला नंबर इधर और इधर वाला नंबर इस साइड, और सिंपली माइनस कर देंगे क्योंकि यहाँ पे फ्रॉम नहीं था इसलिए डायरेक्टली दिस माइनस दिस है, मतलब इसमें से इसको माइनस करना है और हमेशा बड़े नंबर में से ही छोटा नंबर माइनस होता है। तो five minus five zero, two में से फोर माइनस होगा नहीं, वन बोरो देंगे ट्वेल्व, यहाँ बचा four, twelve minus four eight, four में से फाइव माइनस होगा नहीं, नेक्स्ट से बोरो लेगा, इसके पास भी ज़ीरो है, फिर ये नेक्स्ट से बोरो लेगा तो ये इसको वन दिया टेन, यहाँ बचा एट, टेन इसको वन दिया फोर्टीन और यहाँ बच गया nine, fourteen minus five nine, nine minus one eight, eight minus three five, तो rupees five hundred eighty nine point eight zero is answer. आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये जो पेपर है टोटल फिफ्टी मार्क्स का है। फाइव मार्क्स में ये टिक द करेक्ट ऑप्शन थे और सेवन मार्क्स में ये कन्वर्जन वाले क्वेश्चंस थे जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में किया है। एट मार्क्स में ये एडिशन है और सिक्स मार्क्स में ये सब्ट्रैक्शन है। फोर क्वेश्चंस हैं टू टू मार्क्स के एडिशन के और थ्री क्वेश्चंस हैं थ्री थ्री मार्क्स के सब्ट्रैक्शन के। Now next question number five is multiplication. यहाँ से ये सारे क्वेश्चंस टू टू मार्क्स के हैं। Multiplication two marks, divide two marks. तो ये जो टोटल पेपर हमारा है ये पेपर आपका बन के तैयार हुआ है फिफ्टी मार्क्स का। तो चलिए फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। मल्टीप्लाई, सिंपली यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है, जैसे मल्टीप्लाई करते हैं two one five point six five multiply by twenty five. तो जैसे डबल डिजिट वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं बिल्कुल वैसे ही मल्टीप्लाई करना है, पॉइंट लगाए तो ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो पहले हम फर्स्ट वाले नंबर से सारे नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। तो फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव का five carry two, five six जा thirty, thirty plus two thirty two का two carry three, five five जा twenty five, twenty five plus three twenty eight, twenty eight का एट लिखेंगे कैरी टू, फाइव वन जा फाइव सिक्स सेवन, फाइव टू ज़ा टेन। ये हो गया फाइव से मल्टीप्लाई। अब यहाँ पे क्रॉस पुट करेंगे, देन टू फाइव ज़ा टेन का ज़ीरो, कैरी वन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन का थ्री, कैरी वन, टू फाइव ज़ा टेन, टेन प्लस वन इलेवन का वन, कैरी वन, टू वन ज़ा टू, टू प्लस वन थ्री एंड टू टू ज़ा फोर। अब ये ऐड कर देंगे, five, two plus zero two, eight plus three eleven का one, carry one, seven eight nine, three plus zero three, four plus one five. तो जैसे मल्टीप्लाई करते हैं बिल्कुल सेम वैसे ही मल्टीप्लाई करना है, बस यहाँ पे टू डिजिट के बाद पॉइंट लगा है तो यहाँ पे सिंपली टू डिजिट के बाद हम पॉइंट लगा देंगे, दैट्स इट। और यहाँ पे रुपीज़ का साइन लगा देंगे क्योंकि ये जो क्वेश्चन था वो रुपीज़ चैप्टर से है, मीन्स मनी चैप्टर से। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है डिवाइड। डिवाइड भी बिल्कुल सिंपल, जैसे मल्टीप्लाई सिंपल मल्टीप्लाई हुआ है उसी तरह से डिवाइड भी वैसे ही होगा। फाइव का टेबल है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, माइनस कर देंगे ज़ीरो ज़ीरो। नेक्स्ट नंबर यहाँ उतरेगा, फाइव वन ज़ा फाइव, माइनस वन बचा, अब ये ज़ीरो इसके नेक्स्ट उतरेगा, फाइव टू ज़ा टेन, माइनस हो गया, कुछ नहीं बचा। अब क्योंकि यहाँ पॉइंट है तो ये पॉइंट यहाँ चला जाएगा और नेक्स्ट नंबर यहाँ उतरेगा। तो अब पॉइंट हमने रिमूव कर दिया, जहाँ से जहाँ तक हुआ नंबर और जहाँ नेक्स्ट नंबर आया पॉइंट के पह-, बाद वाला, तो पहले हमने पॉइंट रिमूव करके ऊपर कर दिया और ये टू उतर गया। अब क्योंकि कभी भी एक साथ हम टू नंबर नहीं उतारते, क्योंकि टू उतारा, अब अगर हम वन टाइम्स भी फाइव का टेबल पढ़ेंगे तो टू से ज़्यादा हो जाएगा। इट मीन्स हमें ये वाला फाइव भी चाहिए इसके बगल में, तो यहाँ पे एक ज़ीरो बढ़ाएंगे और तब इसके बगल में एक फाइव उतरेगा। तो अब ला-, नेक्स्ट फाइव के टेबल में ट्वेंटी फाइव आता है फाइव टाइम्स में, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो answer will be five one two point zero five. And this is also, this question is also from money chapter, तो आगे रुपीज़ लगा देंगे। This is our answer. Now next question number seven, write two equivalent of five upon seven. Five upon seven के टू इक्विवेलेंट बताने हैं। तो इक्विवेलेंट में सिंपली जो नंबर होता है उसको ऊपर नीचे एक बार टू से मल्टीप्लाई कर देंगे और एक बार ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। जितने इक्विवेलेंट पूछे हैं उतने नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ टू पूछा है तो एक बार टू से कर देंगे, एक बार थ्री से कर देंगे। अगर यहाँ टू से ज़्यादा इक्विवेलेंट पूछता तो एक बार फोर से कर देते, देन फाइव से, देन सिक्स से, इस तरह से इक्विवेलेंट निकालते हैं। तो यहाँ पे ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव टू ज़ा टेन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। फिर नेक्स्ट फाइव अपॉन सेवन को एक बार थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे सिर्फ टू इक्विवेलेंट पूछा है तो एक हो गया टेन अपॉन फोर्टीन और दूसरा हो गया fifteen upon twenty one. Now next question is find Means four upon five of forty को सॉल्व करना है। तो ये ऑफ मीन्स होता है मल्टीप्लाई, तो four upon five multiply by forty. तो अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करने से पहले चेक करेंगे कि ये दोनों नंबर आपस में डिवाइड हो रहे हैं कि नहीं। तो ऑब्वियस सी बात है फाइव के टेबल में फोर्टी आता है, तो फाइव के टेबल में फाइव आता है वन टाइम्स में और फाइव के टेबल में फोर्टी आता है एट टाइम्स में। तो ये डिवाइड हो गया, वन की कोई वैल्यू ही नहीं है और यहाँ पे फोर मल्टीप्लाई बाई एट बचा और नीचे जब वन बचता है तो इसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। तो फोर एट ज़ा हो गया आंसर थर्टी टू। तो दिस इज़ आवर आंसर. तो आज के वीडियो में हम बस यहीं तक सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन तक, क्योंकि ऑलरेडी फिफ्टीन मिनट का ये वीडियो हो चुका है, आगे और सॉल्व करेंगे तो वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। तो आगे के ये जो क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। और प्रीवियस वीडियो में मैंने बोला हुआ है कि मैं आपको और सैम्पल पेपर प्रोवाइड कराऊंगी, तो जैसे ही हमारा ये सैम्पल पेपर कंप्लीट होता है वैसे मैं आपको एक नेक्स्ट सैम्पल पेपर भी प्रोवाइड करा दूंगी बच्चों की प्रैक्टिस के लिए। तब तक के जितने क्वेश्चंस मैंने किए हैं इनमें नंबर्स चेंज करके आप बच्चों को और प्रैक्टिसेस करा सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.